और Keshav Prasad Maurya कौशाम्बी जिले की सिराथू सीट से विधानसभा चुनाव में किस्मत आजमाएँगे। सिराथू इलाके में ही Keshav Prasad Maurya का पैतृक गाँव है। न्यूज़ स्टेट की टीम Keshav Prasad Maurya की सिराथू कस्बे पहुँची, जहाँ पर उसने अलग अलग तबके के लोगों से बात की है।
नहीं, विधायक की कोई जो है कोई नाराजगी नहीं है। अभी मैं जब उनका टिकट घोषित हुआ तो हम और हमारे विधायक जी ने सब लोगों ने मिल करके उत्साह वर्धन किया और आतिशबाजियाँ भी किया। और वो तो ठीक है कि जब अपनी सरकार होती है तो कुछ लोगों की नाराज़गी होती है, लेकिन वो हमारे अपने लोग नहीं हैं जिनको नाराज़गी है। विपक्ष के लोग तो सदैव जो है विपक्षी बात ही करेंगे, लेकिन हमारे कौशाम्बी में बहुत उत्साह है।
अगर पीछे वो दस हज़ार से जीते तो इस बार बीस हज़ार से मान के चलिए,
अच्छा, ऐसा क्यों?
क्योंकि सिराथू में उन्होंने विकास किया, सिराथू की जनता से लगातार पाँच साल जुड़े रहे। सिराथू के लिए जो अभी तक किसी ने नहीं किया वो उन्होंने किया।
ये बहुत बड़ी सौभाग्य की बात है कि जो हमारे एक छोटे कस्बे के जो है मौर्य जी जो है इतने बड़ी पद पर पहुँच गए हैं, उप उप मुख्यमंत्री हैं दिस टाइम जो है हो चुके हैं। और हमारी यही एक भावनाएँ हैं कि जो है अब वो एक मतलब जो है मंत्री के रूप में जो है आए और हमारी यही अभिलाषा है जो है।
और अभी तक उन्होंने जो जो भी कार्य किया है उसमें से एक भी काम ऐसा नहीं हुआ है जो उन्होंने गलत किया हो। मेरे हिसाब से व्यापारियों के प्रति भी और जितने गरीबों के लिए भी, सबके लिए उन्होंने अपना भंडारा, भंडार खोल के रखा है। कोई प्रकार की, किसी प्रकार की किसी को भी, ना गरीबों को ना अमीरों को, किसी प्रकार की कुछ कमी नहीं हो पाई है। मैं तो यही चाहता हूँ कि इनका जो है राज स्थापित होके और सिराथू का भी गौरव गौरव जो है अधिक से अधिक इनको जो है मिले, मान, मान सम्मान मिले और उनके प्रति हमारा जो हमारा जो है जो भी है मान सम्मान, हम तो उन्हीं के पक्ष में रहेंगे और हमेशा रह, रहते रहेंगे। उनका कार्य जो है अच्छा है।